Hello friend, welcome to the channel Pharmacy dictionary. आज हम बात करने वाले हैं हमारे Fruits and vegetable की सीरीज में Barbatti के बारे में। इसे आप long green pea भी कहते हैं, इसे काउ पी बीन्स भी कहते हैं, लेकिन हम तो इसे Barbatti ही कहते हैं और हमारी जो रीजनल लैंग्वेज है इसे झुनगा भी बोलते हैं। आज की जो सब्जी है इसको दो अलग-अलग तरीकों से यूज़ कर सकते हैं। आप ये जो सब्जी मेरे हाथ में देख रहे हैं इनको एज सच वेजिटेबल के फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। जब ये ड्राई हो जाते हैं तो इनके बीन्स को यानी कि इनके बीजों को निकाल करके अलग से राजमा के छोटे रूप की तरह आप इसे यूज़ कर सकते हैं। चाहे आप इस तरीके से सब्जी बनाकर यूज़ करें, चाहे इनके बीन्स का यूज़ करें, ये दोनों ही आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होंगे। प्रोटीन का काफ़ी अच्छा सोर्स है ये। इनके दाल भी बनाकर यूज़ कर सकते हैं, इनकी सब्जी भी बनाकर यूज़ कर सकते हैं और इनको कच्चा भी खा सकते हैं। जैसा भी आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये जो बीन्स हैं इसके अंदर की, ये प्रोटीन के रिच सोर्स हैं। सो कच्चे में भी आप इनको निकाल करके खुद खा सकते हैं या इनको थोड़ा सा मसल करके जो बच्चे हैं जो चबा सकते हैं उनको भी आप दे सकते हैं। और अगर आप डाइटिंग पे हैं, अगर आप अपने वेट को मैनेज करना चाहते हैं तो आप सैलेड के साथ साथ इनको भी छोटे टुकड़ों में कच्चा खा सकते हैं। यह आपके बॉडी के हेल्थ के लिए, डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा है। वेट लॉस करने का बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज़ कर सकते हैं आप इस चीज़ को। इसके अलावा जो और इसके मेडिसिनल प्रॉपर्टी हैं उनमें मुख्य मुख्य रूप से कुछ इस तरीके से हैं कि ये आपके कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ के सिस्टम के लिए काफ़ी यूजफुल है। ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी पाई गई है, इसके अंदर प्रोटीन पाए गए हैं और प्रोटीन को यूज़ करने के बाद हम जब इसे डाइजेस्ट करते हैं तो हमारी बॉडी की काफ़ी कैलोरी बर्न होती है और इससे जो फैट डिपॉजिट हो गए हैं हमारे टमी या बैक एरिया में उनका यूटिलाइजेशन होता है, जिससे ये मेल्ट होकर के हमारे बॉडी के द्वारा यूज़ कर लिए जाते हैं। इससे जो प्लैक जमा होने के चांसेस हैं वो भी कम होते हैं। लेकिन इसके लिए ज़रूरी ये है कि आप इनको मैक्सिमम इसी रॉ फॉर्म में, कच्चे फॉर्म में अच्छे से यूज़ करें। दूसरा, ये जो आपके थायराइड की एबनॉर्मेलिटीज़ है इनको भी बैलेंस करता है। ऐसे व्यक्ति जिनको थायराइड से एसोसिएटेड प्रॉब्लम है तो वो अपनी डॉक्टर के सलाह पे इनका यूज़ कर सकते हैं और वो रेगुलेटरी रेस में आ जाएगा। कई बार रिव्यू लिटरेचर में ये भी कहा गया है कि इनका सेवन करने से डायबिटीज़ को आप कंट्रोल कर सकते हैं। लॉजिकली ये रीज़न है कि डायबिटीज़ का पीछे जो कारण है उनमें से मुख्य रूप से तो ये है कि आपके पेनक्रियाज के द्वारा इंसुलिन कम मात्रा में बनाई जाती है। दूसरा कारण यह है कि इंसुलिन अगर सही मात्रा में बन भी रहा हो तो भी से उस इंसुलिन का यूज़ करने के लिए जो रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं हमारे सेल में वो सैचुरेट हो जाते हैं और सैचुरेट होने के पीछे कारण है फैट का डिपोजिशन यानी accumulation of fat over the receptor surface area. तो वहाँ पे जो फैट है इनका हटाने का काम, उनको क्लीन करने का काम ये प्रकार से ये आपकी Barbatti है वो काफ़ी अच्छे से करती है। ये ऑस्टियोपोरोसिस को भी कम करने का काम करता है। This is not a treatment, लेकिन इसके चांसेस को कम करेगा। ऑस्टियोपोरोसिस यानी कि हमारे हड्डियों का कमज़ोर होना, खोखला होना, ये ऑस्टियोपोरोसिस कहलाता है। बोन्स डेवलप हो जाना, इससे डेंसिटी कमज़ोर हो जाती है। तो अगर इसका सेवन लगातार करें, ऑप्शनल रूप से करें, तो हम इसके चांसेस को कम कर सकते हैं।
जिनको डाइजेशन से एसोसिएटेड प्रॉब्लम है, जिनको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, तो उनके लिए ये बहुत ही अच्छा है क्योंकि इसमें डाइटरी फाइबर्स काफ़ी अच्छे मात्रा में पाए जाते हैं। अगर इनका हम सेवन कच्चे रूप से करते हैं सैलेड के साथ में, तो जैसा मैंने पहले भी कहा था, डाइजेशन को स्ट्रॉन्ग इसलिए करेगा क्योंकि ये आगे जाकर के वाटर को एब्जॉर्ब करेगा, रिटेन करेगा और इनके जो फाइबर्स हैं वो एक प्रकार से कह लीजिए वाटर को ट्रांसफर करेंगे आपके कोलोन में प्रेजेंट स्टूल को। तो जो स्टूल हार्ड हो सकता था in the absence of water, वहाँ पे वाटर का ट्रांसफर होगा तो वो सॉफ्ट रहेंगे और उनका जो इवैक्यूएशन है वो बड़ी आसानी से हो जाएगा। ये हमारे बोन के हेल्थ के लिए जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही इंपॉर्टेंट हमारे बॉडी में दांतों की कैविटी को फिल करने, जो कि ऑलरेडी डेवलप हो चुके हैं उनको तो पूरी तरह से नहीं कर पाएंगे, but chances of cavity formation इनको कम करेगा क्योंकि ये कैल्शियम कंटेनिंग सब्सटेंस है और कैल्शियम का यूज हमारे बोन के साथ साथ टीथों की मजबूती के लिए भी की जाती है। किडनी के डिसऑर्डर को भी ये कंट्रोल करने का काम करता है। किडनी से डिसऑर्डर से कहने का मतलब है स्टोन फॉर्मेशन के चांसेस को थोड़ा सा कम करेगा, जो यूरिन की पीएच है इसको मेंटेन करेगा और साथ साथ ये माइग्रेन या माइग्रेन से एसोसिएटेड जो सिम्टम्स हैं उनको कम करके हेडेक को भी कंट्रोल करने का काम करता है। एक रेगुलर इंटरवल में इनका यूज़ करने पे ये हमारे ब्रेन के डेवलपमेंट के लिए यूज़फुल माने गए हैं। ऐसे बच्चे जो अभी डेवलप हो रहे हैं उनको अगर सही खुराक में ये बीन्स कच्चे फॉर्म में दी जाए तो उनका मानसिक विकास अच्छे से हो सकता है। इसके अलावा इनमें बहुत सारे मिनरल्स भी हैं, जैसे हमने डिस्कस किया कैल्शियम के अलावा इसमें आयरन, magnesium, मैंगनीज, फास्फोरस और potassium भी पाए जाते हैं। कैल्शियम का बढ़िया सोर्स होने के कारण से ये हड्डियों के लिए बहुत यूजफुल है। साथ साथ अगर हम इसको स्किन के पॉइंट ऑफ व्यू देखें तो ऐसे व्यक्ति जो अपने स्किन की टोन को मेंटेन करना चाहते हैं वो इनका कच्चा सेवन कर सकते हैं। कच्चे सेवन करने से कॉपर की मात्रा मिलेगी जो स्किन के हेल्थ के लिए यूजफुल होता है। तो ऐसे और भी कई सारे हेल्थ बेनिफिट हैं जिनका यूज़ आप करना चाहें तो आपको अपनी डाइट में ये जो Barbatti है, काउ पी बीन्स है, लॉन्ग बीन्स है, इनका यूज़ करते रहना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही अच्छे होते हैं और इनमें प्रोटीन का तो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। सो बॉडी में जब कभी भी सेल की एक्टिविटी के कारण से सेल का डिग्रेडेशन होता है या फिर सेल में प्रोटीन की कमी होती है तो हम इनके जो सीड्स आपने देखे, जो इनके बीन्स आपने देखे इस तरीके से, तो इनको आप कच्चा या तो अगर ये मार्केट में सूखे फॉर्म में अवेलेबल होते हैं उनको भी राजमा की तरह यूज करके आप बहुत अच्छे से प्रोटीन का सोर्स ले सकते हैं। So friend, that's all for the day. Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।